Hey beautiful people, I'm Shree. Welcome and welcome back to my channel. I hope that you guys are doing very well. So इस वीडियो में मैं आपके साथ ये soft glam look share करूँगी। आई लुक थोड़ा सा हैवी है बट करने में बहुत ज़्यादा इजी है। सो, ये मैं आपको दिखाने वाली हूँ किस तरह आप इस easy glitter eye look create कर सकते हो। अगर आपको जानना है कैसे then please keep on watching. I hope आपको ये लुक पसंद आ रहा है, this glittery eye look and उसके साथ पेयर अप मैंने करा है ब्राउन लिप शेड को। आई होप आपको ये होल लुक पसंद आ रहा है। अगर पसंद आ रहा है ना then please keep on watching. सबसे पहले मैंने अपनी स्किन uh, केयर करके आई बेस क्रिएट कर लिया है, आईब्रो भी मैंने डन कर लिया है। मैंने एक लाइट और शेड लिया है ट्रांजिशन के लिए। मैंने लिया था शुगर का आई शेडो पैलेट, उसमें से मैंने ये लाइट सा शेड लेकर ट्रांजिशन पे अच्छे से ब्लेंड करा है लाइक this. एक फ्लफी ब्रश आपको लेना है, उसी के साथ बस ट्रांजिशन पे एंड आउटर पे आपको अच्छे से स्मश करना है लाइक this. एक कलर आने तक, लाइक एक वेरी लाइट कलर आने तक मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ लाइक this, ठीक है। देन मैं एक थोड़ा सा ऑरेंजी शेड लूँगी वही सेम शुगर पैलेट से, दिस वन। इसे लेकर मैं क्या करूँगी, क्रीज पे थोड़ा थोड़ा डिपॉजिट करके मैं उसे ब्लेंड करूँगी लाइक दिस। इससे क्या होगा, हम जो कट क्रीज करेंगे ना उसका एक अच्छा सा शेप आएगा, पता चलेगा कि हाँ आपने कट क्रीज करा हुआ है, ठीक है। सो बहुत ह्यूज क्वांटिटी में मत लो, थोड़ा थोड़ा लो एंड उसे अप्लाई करो, ठीक है। तो बहुत अच्छे से मैं उसे अप्लाई करके ब्लेंड कर रही हूँ एंड यहाँ पे देख सकते हो आप क्रीज पे थोड़ा सा पिगमेंट हो चुका है जैसे हमें चाहिए था वैसे, ठीक है। एंड जो भी कलर्स आप प्लेस कर रहे हो ना उसे अच्छे से ब्लेंड करो, ठीक है। जहाँ पे प्लेस कर रहे हो उसे ब्लेंड करो, अच्छा आई लुक आएगा। तो अच्छे से मैं ब्लेंड कर रही हूँ and as you can see बहुत लाइक प्रॉपर तरीके से ब्लेंड हुआ है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि नहीं ब्लेंड नहीं हुआ है। देन मैंने लिया था ये वाला शेड, ठीक है, ये थोड़ा सा डार्कर शेड है, मैंने लिया था ई एल एफ का, ये थोड़ा सा darker tan maroon kind of shade. इसको लेकर मैंने आउट ऑफ वे पे सीधा प्लेस करा है, उसे मैं इनवर्ड ब्लेंड कर रही हूँ, मैं उसे क्रीज की तरफ नहीं ले रही हूँ, मैं उसे इनवर्ड ब्लेंड कर रही हूँ ताकि आउटर पे एक अच्छा सा डीप कलर आ जाए, ठीक है। देन मैं कट क्रीज कर रही हूँ, मैंने लिया था कंसीलर, शुगर की कंसीलर, उसी को लेके मैं कट क्रीज कर रही हूँ। कट क्रीज करने का सबसे इजी तरीका है, थोड़ा सा अपने आईलिड पे कंसीलर लगाओ, ऊपर देखो, आपको पता चल जाएगा कहाँ से आपको कट करना है। मैं थोड़ा सा लाइक हैवी कट क्रीज करूँगी, थोड़ा सा ऊपर, ठीक है। सो अच्छे से मैं शेप देकर कट क्रीज कर रही हूँ। एंड यहाँ आपने देखा कट क्रीज मैंने कर लिया है। थोड़ा सा प्रोसेस लंबा होता है, लाइक मुझे लंबा लगा इसलिए मैंने पूरा क्लिप आप, आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ, वो थोड़ा सा लॉन्ग हो जाएगा फिर वीडियो। तो अच्छे से मैंने कंसीलर से एक इवन लुक दे दिया है कट क्रीज को। देन मैं क्या करूँगी, ये जो शेड है ना, कॉम्पैक्ट वाली जो शेड होती है हमारे आई शेडो पैलेट में, उसी से मैं सेट करूँगी पूरी कंसीलर को, ठीक है, पूरी कट क्रीज को। यहाँ मैं कोई और कलर प्लेस नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे एक न्यूड बेस चाहिए था ग्लिटर के लिए, ग्लिटर एप्लीकेशन के लिए। देन मैंने लिया था प्लम का काजल, इसे मैं लेकर एक हेवी सा लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ, लाइक हाफ लाइनर में ड्रॉ कर रही हूँ लाइक दिस। पहले मैं मेसी तरीके से अप्लाई कर रही हूँ, देन मैं इसे स्मश करूँगी, देन ब्लैक आई शेडो से इसे मैं अगेन स्मश करके एक शेप दे दूँगी, ठीक है। सो लाइक दिस। आप चाहो तो आप कोई जेल लाइनर ले सकते हो, वो काफ़ी थिक होता है, आ, बहुत अच्छा होता है। सो, मेरे पास अभी के लिए कोई जेल आईलाइनर नहीं, नहीं है, इसलिए मैं काजल से ही कर रही हूँ। सो, मैंने ये एंगुलर ब्रश लिया है, इसी से पहले मैं स्मश करूँगी थोड़ा थोड़ा, लाइक काजल को इवन करने के लिए उसे थोड़ा थोड़ा स्मश करूँगी। आप चाहो तो आप सीधा ब्लैक आई शेडो से भी इसे कवर कर सकते हो, बस स्मश करने से वो और भी इवन लगती है, ब्लेंडेड लगती है। देन uh, मैंने ब्लैक शेडो लिया था Makeup रेवोल्यूशन की आई शेडो पैलेट से, ठीक है, उसी को लेकर मैंने उसे ब्लेंड करा है। एंड आउटर की तरफ मैंने थोड़ा सा उसे ब्लेंड कर दिया है ताकि एक ब्लेंडेड लुक आए, क्योंकि मैं कोई क्रीज सॉरी मैं कोई आईलाइनर विंग आईलाइनर लुक में नहीं क्रिएट कर रही हूँ, ठीक है। सो, करने के बाद मैंने कर्व्स एंड लैशेस के आई शेडो पैलेट में से ये दोनों ग्लिटर लिए थे, एक सिल्वर ग्लिटर, दूसरा ब्लैक ग्लिटर। उन्हीं दोनों को मिक्स करके मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ पूरी कट क्रीज पे। अगर लाइनर पे आ रहा है ग्लिटर देन आने दो, वो भी अच्छा लुक आएगा। सो, अच्छे से मैंने कवर कर लिया है like this. Okay, so it's done now. अच्छे से मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ एंड ये जो ग्लिटर्स है ना थोड़ा सा फॉल आउट होगा। सो बेस मेकअप करने से पहले ही आप अपना eye Makeup कर लो अगर आप ग्लिटर लुक्स के साथ जाते हो। मैंने तो आज वही करा है। सो देन मैंने वही टैन शेड को अगेन लेकर ई एल एफ की आई शेडो पैलेट से आउटर वी पे मैंने उसे अप्लाई करके इनवर्ट ब्लेंड करा है ताकि कट क्रीज का जो एज है वो वो स्मूथ हो जाए एंड वो जो लाइनर है ना वो भी थोड़ा सा स्मूथ हो जाए। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो Then मैंने मैग्नेटिक आईलैशेस के लिए पहले उसकी ग्लू पेन लाइनर से एक लाइनर क्रिएट करा है very close to lash line. Then मैंने फॉल्सीज को अप्लाई करा है and this is the look. Then मैं बेस Makeup को बैक कर रही हूँ। जो ग्लिटर्स फॉल आउट हुए थे उसे मैंने रिमूव करके स्किन केयर थोड़ा सा कर लिया था। उसके बाद प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ मैं पर्पल का। ये प्राइमर बहुत अच्छा है। अगर आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है, ड्राई स्किन है, आप इसे लगा सकते हो, बट जिनकी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है मैं उन्हें सजेस्ट करूँगी कि वो मैटिफाइंग प्राइमर ले, ये आपके लिए उतना अच्छा काम नहीं करेगा। सो, अच्छे से यहाँ पर प्राइमर मैं अप्लाई कर रही हूँ। प्राइमर लगाने से हमारी स्किन सरफेस एकदम स्मूथ हो जाती है Makeup के लिए एंड आपकी स्किन एकदम सेफ साइड में रहती है क्योंकि Makeup का कोई भी प्रोडक्ट आपकी स्किन के अंदर नहीं जाती है। So primer is the most important step, don't skip it. Then uh, मैं एक glowy look चाहती थी, एक विदन काइंड ऑफ ग्लो जो हाइलाइटर से अक्सर नहीं आती है। सो, मैंने लिया था एन वाई बे का स्ट्रोब क्रीम, जिसे कहा जाता है कि ये मैक स्ट्रोब क्रीम, क्रीम का ड्यूप है, ठीक है। And this is very true, मेरे पास दोनों है, मेरे पास मैक का है एंड ये वाली स्ट्रोब क्रीम है। मैंने दोनों को कंपेयर भी करा था, इक्वल रिजल्ट मुझे मिला। मैंने आ, लिया था वही स्ट्रोब क्रीम को मेरी हाईएस्ट पॉइंट्स पे, लाइक जहाँ पर हम पाउडर हाइलाइटर अप्लाई करते हैं वहाँ पर अप्लाई करके एक ब्रश के हेल्प से मैंने उसे इवनली ब्लेंड करा है एंड वो एक ब्लेंडेड हाइलाइटर है, ठीक है, बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। Then थोड़ा सा कलर करेक्शन के लिए मैंने ऑरेंज कलर करेक्टर लिया था। आज मैं हैवी कलर करेक्शन नहीं कर रही हूँ। लेकर उसे मैंने अंडर आई एरिया पे अप्लाई, अंडर आई एरिया पे अप्लाई करा था, माउथ एरिया के पास थोड़ा सा नोज़ पे, दैट्स इट. ओके, अगर आप हाई मतलब स्ट्रोब क्रीम अप्लाई करो या लिक्विड हाइलाइटर, पहले आप वो अप्लाई करो देन कलर करेक्शन करो, ठीक है। नहीं तो कलर करेक्शन के बाद अगर आप कोई भी लिक्विड प्रोडक्ट अप्लाई करोगे ना, देन जैसे हम उसे ब्लेंड करते हैं वो हाइड हो जाएगा, कलर करेक्शन आपका दिखेगा नहीं, ठीक है। सो देन सारा कुछ मैंने ब्लेंड करने के बाद मैंने लिया था uh, ये फाउंडेशन, शुगर की फाउंडेशन। ये थोड़ा सा semi matte kind of finish देता है। So dry skin and oily skin दोनों इसे यूज़ कर सकते हैं। इसमें मेरा शेड भी आपको दिख गया स्क्रीन पे, स्क्रीन पे। इसे अप्लाई करने के बाद एंड नेक को कभी स्किप मत करो, ठीक है। उस पर भी स्किन केयर करो, उसे भी अच्छे से प्राइमर से प्रेप करो, उसे भी अगर आपकी नेक पे कोई अनइवन स्किन टोन है, दाग है, कुछ है, जैसे हम हमारी फेस को कलर करेक्ट करते हैं वैसे ही आप आपकी नेक को भी कलर करेक्ट करोगे, ठीक है। देन uh, मैंने फाउंडेशन इवनली ब्लेंड करा था, देन मैंने क्रीम कॉन्टूर करा था for that deep look, deep contour look. So मैंने चिक्स को करा था, नोज़ को करा था एंड जॉ लाइन को, थोड़ा सा लिप्स के अराउंड। उसे ब्लेंड करने के बाद सेम शुगर की कंसीलर ले रही हूँ, चिन पे, Bridge of the nose पे, tip of the nose, forehead, under eye area पे, एंड बहुत ही कम क्वांटिटी में उसे अप्लाई करो, इवनली ब्लेंड करो, ब्लेंड करो, वो एक लाइट वेट सॉरी वो एक लाइट वेट लुक देगा एंड लॉन्ग वे तक चलेगा आपका। सो देन मैंने पाउडर से अच्छे से सेट करा था। मैंने अंडर आई के लिए क्या करा था, पाउडर से स्पंज को एक लाइक एक ड्राई स्पंज को रब करके मैंने अंडर आई एरिया को सेट करा है। इससे क्या होगा, आपकी अंडर आई इतनी जल्दी क्रीज नहीं करेगी, ठीक है। सो देन पाउडर से नेक एंड फेस को अच्छे से सेट करने के बाद मैंने ब्लश अप्लाई करा था। मैंने ब्रॉन्ज़र यहाँ पे अप्लाई नहीं करा है, ठीक है, क्योंकि मुझे एक सॉफ्टर क्रीम कॉन्टूर लुक चाहिए था, वो मुझे मिल गया। ब्रॉन्ज़र मैंने अप्लाई नहीं करा था, मैंने शुगर के फेस पैलेट से मैंने सीधा ब्लश अप्लाई करा था, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर लाइक क्रीम कॉन्टूर जहाँ मैंने अप्लाई करा था उसी के साथ ब्लेंड करते हुए अपवर्ड डायरेक्शन में मैंने ब्लश अप्लाई करा। देन मैंने हाइलाइटर जहाँ पर मैंने लिक्विड हाइलाइटर अप्लाई करा था वहाँ पे अप्लाई करा एंड उसे मैंने अच्छे से ब्लेंड भी करा, क्योंकि ब्लेंडेड लुक ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। आपका Makeup एकदम मर्ज हो जाता मर्ज हो जाता है आपकी स्किन के साथ, वो नेचुरल लगती है। Makeup कभी आपकी स्किन लाइक नहीं लग सकती है, बट हाँ नेचुरल लग सकती है। सो देन मैंने इनर आई आई कॉर्नर को मैंने हाईलाइट करा था, ब्राउ बोन को तो मैंने पहले ही हाईलाइट कर दिया था। देन लिप शेड के लिए मैंने लिया था बेला वोस्टे का ये brown lip shade. This a very long lasting lip shade, okay, and this very uh, like fabulous brown shade. So this is the eye look and this is the full look. I hope आपको uh, this kind of look पसंद आया। अगर आपको पसंद आया है प्लीज़ लाइक इस लाइक कर देना इस वीडियो को एंड मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये लुक आपको कैसा लगा। इस तरीके के लुक ना लुक ना आप किसी Wedding सीज़न के लिए कर सकते हो, किसी फेस्टिव सीज़न के लिए। अगर आप Makeup लवर हो then this the perfect look, ठीक है। सो या अगर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, आप नहीं करते हो, ठीक है। So see you soon with my next video, till then take care and bye.